Hello friends, welcome back to once again. मैं राजकुमार मिश्रा एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। प्यारे मित्रों, जैसा कि आज मैं सीधे क्वेश्चन ही फ्रंट पेज पे आपको दिखा रहा हूं। अगर मैं आपको बताऊं तो हमारा जो आज आप देख रहे हैं, आज अगर मैं बात करूं सो एसएससी का ST NO. 12 लेकर मैं हाजिर हूं आप सभी के लिए प्यारे मित्रों। और ये हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन ही आपको दिख रहा था, ऊपर ही आपको दिख रहा है स्टेट, जो आपको दिख रहा है Speed Test Discussion number 12। और Speed Test Discussion number 12 की अगर मैं बात करता हूं तो 12 में सबसे पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, क्योंकि सबसे पहला क्वेश्चन जो है ये साइंस से जुड़ा हुआ है और स्पेशली मैं कहूँ ये हमारे फिजिक्स वाले पार्ट से है और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन क्या कहता है ना, फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि गर्म पानी की तुलना में भाप गंभीर रूप से जलाती है या जलती है, क्योंकि steam burn more severely than water than hot water because. भाई सीधी सी बात है कि अगर पानी की अपेक्षा भाप से इंसान इसलिए जलता है क्योंकि भाप के अंदर एक गुप्त ऊष्मा होती है, एक एनर्जी होती है, और उस एनर्जी से जब इंसान जलता है तो जलता नहीं बल्कि झुलस जाता है, और झुलसी हुई जो चीज़ है या ह्यूमन बॉडी है वो धीरे धीरे क्या करती है, सर्वाइव करती है। सो ये चीज़ें होती हैं। सो मित्रों अगर हम बात करें क्या है, steam has higher than temperature, wrong. Steam contained radiation heat, नहीं रेडिएशन नहीं, विकिरण नहीं है। Steam react with the skin, नहीं स्किन पे, हाँ स्किन स्किन को रिएक्ट करती है, ये बात तो सही, गलत नहीं है। लेकिन ये जो कह रहा है steam contain the latent heat it occurs, latent heat माने उसके अंदर एक प्रकार की गुप्त ऊष्मा होती है और उस गुप्त ऊष्मा से हम लोग क्या करते हैं, त्वचा जो है, त्वचा जो है वो झुलस जाती है, झुलस या ये कह दें त्वचा बर्न जा बर्न हो जाती है, वैसे इसको हम झुलस शब्द कहते हैं। तो त्वचा होती क्या होती है, झुलस जाती है इससे। सो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर क्या है, डी है करेक्ट। सो मित्रों ऑप्शन नंबर डी जो है वो क्या है, वो बिल्कुल सही है। I hope आप सब समझ पा रहे हैं। सो पहला आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी है। आप सभी को ऑप्शन नंबर डी अच्छे से क्लियर है या अच्छे से समझ में आ गया है। अब हम बात करते हैं मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who fell from the horse by the death and while the playing चौगान? चौगान खेलते समय घोड़े से कौन गिर कर मर गया था? सो, मित्रों अगर हम बात करते हैं who was fell down by the horse and lastly was died, तो आपने पढ़ा होगा कभी गुलाम वंश। क्या पढ़ा होगा बच्चे, गुलाम वंश। सो गुलाम वंश का समय काल है 1206 से लेके 1290 का। अब गुलाम वंश के जो संस्थापक थे कुतुबुद्दीन ऐबक नाम था उनका। क्या नाम था उनका, कुतुबुद्दीन ऐबक उनका नाम था। और कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु 1210 ईस्वी में ही घोड़े से गिरकर हो गई थी, घोड़े के द्वारा।
या घोड़े से गिरकर गिरकर हो गई थी। अच्छा, वो घोड़े पे बैठकर क्या खेलते थे बच्चे? पोलो खेलते थे, और पोलो को ही कहा जाता है चौगान। क्या कहते हैं उसको हम लोग? पोलो। सो इसमें जो चौगान खेलते समय घोड़े से कौन गिरकर मर गया? So Qutubuddin Aibak, option number C is the correct answer. बच्चे सी जो है इसमें एकदम करेक्ट आंसर है। जो भी हमारे विद्यार्थी, जो भी हमारे मित्र, जो भी हमारे बंधु ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं, माने कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक के साथ जा रहे हैं, उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही है। सो मित्रों क्या करेक्ट आंसर है? कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो बिल्कुल क्या है, एकदम सही आंसर है। तो जिन मित्रों ने कुतुबुद्दीन ऐबक को आंसर दिया है या घोड़े से गिरने की बात कही है, उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही है। आ, मित्रों भी नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे आप सबके सम्मुख है। हमारा अगला अगला क्वेश्चन आपके सामने है। The command of Azad Hind Fauj was given by the Subhash Chandra Bose in. Azad Hind Fauj की कमान में सुभाष चंद्र बोस को दी गई। देखिए, आज़ाद हिंद फौज के बारे में प्रारंभिक अवस्था में सोचा गया था सन 1914 और 1915 के समय। 1915 में इसको लगभग बना भी दिया गया था। जब ये बनाकर इसका निर्माण कर दिया गया था मित्रों, तो 1915 के बाद जब सन 1942 का समय आया, माने हम ये कहते हैं क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन का समय आया, तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने इसकी कमान संभाली थी और उस कमान को लेकर आगे बढ़े थे। सो मित्रों इसमें जो करेक्ट आंसर उन्नीस सौ ये 1942 जो है, ये इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए, 1942, ठीक है। सो अगर मैं कहूँ नेताजी सुभाष चंद्र बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस बोस 1942 ईस्वी में, बयालीस में आज़ाद हिंद फौज की कमान संभाले थे। आज़ाद हिंद फौज की, माफ कीजिएगा फौजी लिख दिया मैंने, फौज की, क्या कहूँ मित्रों, आज़ाद हिंद फौज की वो कमान संभालने वाले पर्सनालिटी थे। अच्छा, इसी आज़ाद हिंद फौज में उन्होंने ही टीम बनाई थी शहीद और स्वराज। ऐसे ऐसे टीमों का उन्होंने निर्माण किया था जो सैनिकों का पूरा दल हुआ करता था, पूरा जत्था हुआ करता था ऐसे। सो और इन्होंने कब संभाली ये? सन 1942 में। कब संभाला था इसको बच्चे? सन 1942। तो जो भी विद्यार्थी हमारे सन 1942 बता रहे हैं या जिन्होंने सन 1942 किया है, उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल करेक्ट है। उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल सही है, सटीक है। ओके, सो मित्रों अब हम बात करते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है मित्रों? हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, क्या कहता है? Which is the parasitic disease caused by the Leishmania donovani by the sandfly? Sandflies द्वारा लेशमैनिया डोनोवानी के कारण होने वाले परजीवी रोग कौन से हैं? देखिए भाई, अगर हम बात करते हैं सैंड फ्लाइज, सैंड फ्लाइज द्वारा लेशमेनिया, लेशमेनिया डोनोवानी के कारण होने वाला परजीवी रोग कौन सा है? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिख रहे हैं, चिकनगुनिया है, डेंगू है, काला आजार है या लेप्रोजी है। सो करेक्ट आंसर क्या है बच्चे? काला आजार है। काला आजार क्या है? एक प्रोटोजोअल इन्फेक्शन है। एक क्या है? प्रोटोजोअल, प्रोटोजोअल एक डिसीज है, एक बीमारी है। सो ये है काला आजार। क्या बोलेंगे? काला आजार हो गया। नंबर दो मलेरिया, ठीक है, मलेरिया। इस तरह की बीमारियां जो हैं, इस तरह की बीमारियां जो हैं किससे होती हैं? प्रोटोजोआ से होती हैं, प्रोटोजोआ से होती हैं। ऐसी आप इस तरह की बीमारियां प्रोटोजोआ से देखते हैं मित्रों, ठीक है। सो इसका क्या है करेक्ट? अच्छा याद रखिएगा, कालाजार में तीव्र ज्वर होता है, हाई फीवर होता है बच्चे। क्या होता है? हाई फीवर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? कालाजार फिलहाल। बाकी लेप्रोजी, चिकनगुनिया, डेंगू ये सब अलग हैं, ये अलग फैक्टर से होने वाली बीमारियों के हिस्से हैं या लक्षण हैं, उनको हम बाद में देखेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान समझें। Who established a new city Agra and made uh, it, it is his capital? किसने नया शहर आगरा बसाया और उसे अपनी राजधानी बनाया? Bahlol Lodhi, Sikandar Lodhi, Ibrahim Lodhi and none of this. So मित्रों अगर हम बात करते हैं, देखिए मित्रों अगर हम बात करते हैं लोधी डायनेस्टी की, अगर हम बात करते हैं लोधी डायनेस्टी की, सो लोधी डायनेस्टी में सबसे पहले आते हैं व्यक्ति बहलोल लोधी, बहलोल लोधी। नंबर दो आते हैं सिकंदर लोधी, सिकंदर लोधी। नंबर तीन पर आते हैं इब्राहिम लोधी, इब्राहिम लोधी। अब मित्रों अगर हम बात करते हैं किसकी, हम बात करते हैं सिकंदर लोधी की। सिकंदर लोधी का जो पूरा अगर हम मान लो समय काल की चर्चा करते हैं मित्रों, सिकंदर लोधी का समय काल है चौदह सौ नवासी से लेके और पंद्रह सौ सत्रह तक का समय है सिकंदर लोधी का। सिकंदर लोधी ने पंद्रह सौ चार ईस्वी में आगरा शहर बसाया था, आगरा शहर बसाया था, ओके।
और सिकंदर लोधी ने ही 1506 ईस्वी के समय आगरा को आगरा को अपनी राजधानी बनाए थे। ये आगरा को क्या बनाए थे अपनी? आगरा को अपनी ये राजधानी बनाए थे, इस तरह से ऐसे। सो मित्र मित्र यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा? सिकंदर लोधी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सिकंदर लोधी। सो जो भी हमारे प्यारे मित्र सिकंदर लोधी किए हैं या जिन्होंने सिकंदर लोधी आंसर दिया है, उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल करेक्ट है बच्चों। क्या करेक्ट आंसर है? सिकंदर लोधी। सिकंदर लोधी जो है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब हम बात करते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है थर्टी वन नंबर। ओके मित्रों, थर्टी वन नंबर का क्वेश्चन जो है क्या कहता है, सारे मित्र ध्यान से देखें, समझें इसको। Who has been the sworn in as the regional director of the World Health Organization Southeast Asia region on 23rd Jan 2024? 23 जनवरी 2024 को विश्व स्वास्थ्य संगठन दक्षिण पूर्वी एशिया क्षेत्र के क्षेत्रीय निदेशक के रूप में किसने शपथ ली है? आपके ऑप्शन है साइमा वजीद, साइमा वजीद, अब्दुल रहमान, फरीदा अहमद, हसन अली। तो दक्षिण पूर्वी एशिया क्षेत्र के क्षेत्रीय निदेशक के तौर पे 23 जनवरी 2024 को डब्ल्यू एच ओ ने डब्ल्यू एच ओ में किसने यह निदेशक का पद संभाला या शपथ ली है? सो मित्रों, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है साइमा वहीद। क्या आंसर है? साइमा वहीद, वजीद। क्या कहेंगे? साइमा वजीद व वाजिद या वजीद, साइमा वाजिद। साइमा वाजिद हैं अभी डब्ल्यू एच ओ की डब्ल्यू एच ओ की regional regional director regional director के पद पे ये चुनी गई हैं। कहाँ पे? रीजनल डायरेक्टर के पद पे चुनी गई हैं। ओके, अब हम बात करते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या कहता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, Who is the ex officio chairman of a civil service board? Civil service board का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? सिविल सर्विस बोर्ड का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? Prime minister, cabinet secretary, former chief justice of Supreme Court, former administrator officer. क्या है इसका करेक्ट आंसर? तो मित्रों आपके सामने चार ऑप्शन है, एक, दो, तीन और ये मान लीजिए चार, माफ कीजिए नीचे आना चाहिए था वो। सिविल सेवा बोर्ड में पदेन अध्यक्ष के पद पे होते हैं कौन? प्राइम मिनिस्टर होते हैं। कौन होते हैं? प्राइम मिनिस्टर या प्रधानमंत्री। सो क्या करेक्ट आंसर है इसका? प्रधानमंत्री। जो भी मित्र इसमें प्रधानमंत्री का आंसर किए होंगे या जिन्होंने प्रधानमंत्री ऐसा आंसर दिया है, उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल सही है मित्रों, जो प्रधानमंत्री के साथ जा रहे हैं वो बिल्कुल सही है। अगला है, who among the following was not a member of the Indian Constitution Assembly? निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान सभा का सदस्य नहीं था?
भाई देखिए, भारतीय संविधान सभा की अगर हम गठन की बात करें तो भारतीय संविधान सभा का जो गठन हुआ था सबसे पहले वो हुआ था 9 दिसंबर 1946 को। 1946 को भारतीय संविधान सभा बन गई थी, ये बात क्लियर है। अब एक और बात समझेंगे, जब ये भारतीय संविधान सभा पहली बार बनी तो उसमें कौन ऐसा व्यक्ति था या कौन पर्सनालिटी था जो नहीं था। अच्छा, भारतीय संविधान सभा की बात करें तो मित्रों उसमें दो सौ चौरासी सदस्य थे। कितने थे? दो सौ चौरासी। अगर हम ये सब भारतीय थे, अगर हम टोटल सदस्यों की बात करेंगे तो टोटल हमारे पास मिलेंगे 389 मेंबर। कितने मिलेंगे बच्चों? 389 मेंबर मिलेंगे। 389 में से दो सौ चौरासी जो थे ये हमारे मुख्यतः भारतीय थे, इंडियन हुआ करते थे। जैसे उस समय की अगर हम क्रमशः देखें हैं तो दो सौ तिरानवे, बानवे और चार, तो इस तरह से डिवीज़न हुआ करते थे ऐसे करके, तीन दो पाँच चार नौ, ठीक है, नौ नौ अट्ठारह और दो एक तीन, ठीक है, ये हुआ करता था इस इस समय से ऐसे। मतलब अगर हम कहें तो दो सौ तिरानवे, बानवे और चार, चार चीफ कमिश्नरियाँ हुआ करती थी। दो सौ तिरानवे ब्रिटिश प्रांत थे, बानवे जो है देसी रियासतें हुआ करती थी, दो सौ चौरासी भारतीय हुआ करते थे। अब कह रहा है कि उस समय कौन नहीं, के एम मुंशी साहब ये ड्राफ्टिंग कमेटी के समय में थे, जे जे पी साहब नहीं थे, जयप्रकाश नारायण लोकमान्य कहे जाते हैं, ये बिहार फिर क्षेत्र से बिलोंग करते थे। कृपलानी साहब हुआ करते थे, पटेल साहब भी होते थे। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो जयप्रकाश नारायण है। इन्हें लोकमान्य कहा जाता है बच्चों, लोकमान्य, सॉरी माफ कीजिएगा, लोकमान्य मैं कह रहा हूँ, जननायक कहा जाता है, माफ करिएगा। इन्हें कहा जाता है जननायक। क्या कहा जाए? लोकमान्य तो बाल गंगाधर तिलक है भाई, ये थे जननायक, इन्हें जननायक श्री जयप्रकाश नारायण, जेपी नारायण या श्री जयप्रकाश, जयप्रकाश नारायण कहा जाता है। अच्छा, इन्होंने कुछ योजनाएं दी थी बच्चों, आज भी बड़ी फेमस हैं, कई दफ़े पूछा जाता है। इन्होंने ही सर्वोदय प्लान दिया था, सर्वोदय योजना दी थी, सर्वोदय योजना दी थी। इन्होंने एकला चलो की, एकला चलो का नारा दिया, एकला चलो का की बात कही थी। सो ये ये कुछ प्रसिद्ध चीज़ें हैं श्री जयप्रकाश नारायण, और ये इस तरह की चीज़ें जो हैं यहाँ से मिलती हैं। सो ऐसा है, तो ये प्रसिद्ध है, ये फेमस है, मुझे उम्मीद है आप ये समझ पाए हैं, ये बिल्कुल करेक्ट है, उम्मीद है ये चीज़ें क्लियर होंगी। अब मित्रों अगर हम बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बच्चे? हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है आधार एक है। आधार क्या है भाई? सिंपल सी बात है, कभी भी अगर आधार देखा जाए तो हम तो ये कहते हैं आधार आम आदमी का अधिकार। सिंपल क्या है? आधार जो है एक आम आदमी का अधिकार है। आधार जो एक आम आदमी का अधिकार है उसमें हम क्या पाते हैं? उसमें हम ये पाते हैं कि जो एक आम आदमी का अधिकार है वह अधिकार उस कार्ड को दिखाने पे ये आइडेंटिफाई होता है कि हाँ आपका ये नाम है, आप भारत के रहने वाले व्यक्ति हैं, इस तरह से बातें कुछ अंकित होती हैं। क्योंकि यहाँ पे पूछा गया आधार एक है, अब कितने अंकों का होता है? आधार होता है मित्रों बारह अंकों का। कितने अंकों का होता है? बारह अंकों का। तो ये है, जैसे मैं एक नंबर लिखता हूँ, जैसे मान लीजिए अठहत्तर, अट्ठासी, हाँ, छियासी, चौदह, बारह, पंद्रह, ऐसे करके एक क्रम बन गया। मान लो ये ऐसे चार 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 के फेज में ये रहते हैं। तो आप इसको इस तरह से भी दर्शा सकते हो कि साहब ये इस तरह से जो है आपको मिलेंगे ऐसे करके ऐसे। सो इस तरह से कई बार ऐसी चीज़ें पूछे, कई बार आईएफएससी कोड कितने नंबर का है ये पूछ लेते हैं, कई बार पैन कार्ड में कितने डिजिट, चार डिजिट, बाकी सब क्या है, आप मतलब अल्फ़ाबेटिकल चीज़ें होती हैं, तो वो इस तरह की कई बार, कई बार जीएसटी में कितने क्रम होते हैं, इस तरह की बातें भी कई दफ़े आप इसको याद रखने का प्रयास करेंगे मित्रों। तो ये हो सकता है ये भी आपसे कभी पूछा जाए तो इसको आप बता सकें। तो ये एक यूनिक नंबर होता है जिसमें कितने डिजिट होते हैं हमारे, ट्वेल्व डिजिट होते हैं बच्चे। कितने होते हैं? ट्वेल्व डिजिट होते हैं। सो आप इसको याद रखने का प्रयास करें। अब हमारे सामने आपका जो है अगला प्रश्न है, जो हमारा अगला प्रश्न है मित्रों वो क्या कहता है? हमारा अगला प्रश्न कहता है Rakesh Mohan committee is related which field. Rakesh Mohan समिति किस क्षेत्र से संबंधित है? बैंक से, रेलवे से, मॉनेटरी सिस्टम से या नन ऑफ this से? सो ये किससे रिलेट करता है, किससे संबंध रखता है? अगर हम बात करते हैं राकेश मोहन समिति, सो राकेश मोहन समिति डिपेंड करता है, ये करता है reserve reserve bank of India से संबंध रखता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से संबंधित है। सो क्या है ये संबंधित किससे है? ए से संबंधित है। सो करेक्ट आंसर इसका क्या होना चाहिए बच्चे? ए होना चाहिए। क्या होना चाहिए? ए से। आप सिंपल कह सकते हो कि सर ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से संबंधित है। किससे है? राकेश मोहन समिति RBI, reserve bank of India से संबंधित है। अच्छा, कभी अगर सिंपल पूछा जाए कि आरबीआई किस समिति से बना है, तो आरबीआई यंग हिल्टन समिति या हिल्टन यंग कमेटी से बना था। 1934 में आया था और 1935 में ये इंप्लीमेंटेशन होके चला गया था। वैसे कमेटी बहुत पहले अगर कहें तो नाइनटीन ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स के समय में नील ऑसबॉर्न स्मिथ के समय में ही आई थी। सो फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या है? आ, बैंक है। सो बैंकों के लिए जो है इसका निर्माण किया गया था या बैंकों के लिए इसकी व्यवस्था बनाई गई थी। तो जो मित्र इस बात को समझ पाए हैं या इस व्यवस्था में समझ पा रहे हैं या कर पा रहे हैं वो बिल्कुल क्या है, आ, सही है, गलत नहीं है। अब हम बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है मित्रों? हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है, which place in India is the confluence of the Alaknanda and the Bhagirathi. निम्न भारत का कौन सा स्थान है जहां अलकनंदा भागीरथी का संगम स्थल है? आइए मित्रों देखें संगम स्थल, और नहीं तो हम इस चारों के संगम स्थल की बात करते हैं तो थोड़ा सा समझ में भी हमको आएगा, क्लियर होगा। जैसे कि बात करते हैं कि आप आपको इस तरह से चार आ, ऐसे प्रयाग के क्षेत्र दिखते हैं ऐसे। जैसे आप क्या कहें इसको, आप कहते हैं कि साहब ये यमुनोत्री है, ये गंगोत्री है, ये केदारनाथ है, ये बद्रीनाथ है, और इसके ऊपर अगर हम चलते हैं ऐसे करके ऐसे, ये संतोपथ हिमानी है, संतोपथ हिमानी है। अब हम क्या देखते हैं मित्रों कि यहाँ से एक नदी का क्रम इस तरह से आता हुआ ऐसे और यहाँ पे ऐसे जाता है। सो ये एक जो कॉमन नदी है या जो एक नदी है, हम इस एक ही नदी को बोल देंगे क्या, अलकनंदा। क्या कहते हैं इसको हम लोग, अलकनंदा, ऐसे अलकनंदा। अब हम इन चारों के क्रम को देखते हैं, इन चारों की व्यवस्थाओं को देखते हैं, जिससे हमें वो आसानी से समझ में आए। सबसे पहले क्या होता है, अलकनंदा से एक नदी आकर मिलती है इस जगह पर ऐसे। तो जिस जगह पे नदी मिलती है उस नदी को हम कहते हैं धौली गंगा। धौली गंगा से जब नदी मिलती है तो वो हमारा सबसे पहला हिस्सा बनता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं विष्णु प्रयाग। क्या कहते हैं बच्चे, विष्णु प्रयाग। तो एक प्रयाग तो क्लियर हो गया हमारा, मान लीजिए। फिर क्या होता है कि नदी और क्रम में इस तरह से आती है, फिर एक नदी का हिस्सा और आके यहाँ पे ऐसे मिल जाता है, ऐसे किसमें, अलकनंदा में ही एक और हिस्सा हमारा मिल जाता है, एक और हिस्सा हमारा मिलता है। अब ये ये जो हिस्सा मिलता है, अगर इसकी हम बात करें ऐसे ऐसे, अगर हम इसकी बात करते हैं तो हमारे पास एक ऑप्शन क्या दिख रहा है कि हमें देवप्रयाग दिख रहा है। सो देवप्रयाग तो हमारा सबसे पहले के लिए होगा। अलकनंदा और भागीरथी ये हमारा बनाएगा देवप्रयाग। ये क्या बनाएगा, देवप्रयाग। अब बचे कितने हमारे पास, दो, एक कर्णप्रयाग बचा और एक क्या बचा है, रुद्रप्रयाग बचा है, रुद्रप्रयाग। सो अब हम क्या कर लेंगे, यहाँ अगर आगे आगे से एक नदी को हिस्से को मिला देंगे, यहाँ वाला हिस्सा ऐसे। अब क्या होता है, रुद्रप्रयाग है तो होता है कि एक नदी यहाँ से आती है जिसका नाम है मंदाकिनी। अब मंदाकिनी और अलकनंदा मिलती है तो क्या बनता है, रुद्रप्रयाग बनता है, रुद्रप्रयाग बन जाता है ऐसे करके, रुद्रप्रयाग का क्रम बन जाता है। फिर फिर यहाँ पे हमारा अभी एक क्रम छूट रहा है, हमारा कर्णप्रयाग है, ठीक है। अब अगर हम देख लें तो यहाँ गंग यहाँ से एक नदी निकल के आती है और ऐसे इसमें आके मिलती है ऐसे। सो ये जो नदी निकल के आ रही है यही नदी हमारी हो जाती है भागीरथी, और भागीरथी अलकनंदा में मिलती है, और जब अलकनंदा में मिलती है तो ये वाला जो हिस्सा है यही हमारा कहलाता है देवप्रयाग। ये क्या कहलाता है हमारा, देवप्रयाग। अब यमुनोत्री नदी यहाँ से निकलती है और आगे जाके यहाँ मिल जाती है। अब ये जहाँ से मिलती है तो ये आती है यमुना नदी और ये मिल जाती है गंगा नदी, और यमुना और गंगा जहाँ मिलती हैं ये जो संगम बनता है, इस संगम को ही हम कहते हैं प्रयागों का राज। सो इसका नाम है प्रयागराज, प्रयागराज ऐसे। अब अगर मैं कहूँ तो एक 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 हिस्सा और हमारा भी यहाँ पे सेफ है या बच रहा है। क्या बच रहा है? कर्ण वाला हिस्सा बच रहा है, कर्ण वाला हिस्सा बच रहा है। तो अब ऐसी कौन सी जो दो नदियां हैं जो आपस में अलकनंदा के साथ जो मिलेंगी, इसको मैं इसलिए छोड़ रहा हूँ कि इसको ये आप बताएंगे मित्रों। क्या बताएंगे? आप बताएंगे। तो मैं यहाँ पे एक और पॉइंट बना देता हूँ, यहाँ पे मान लेते बना देते हैं इस तरह से करके ऐसे। यहाँ मान लीजिए ये हिस्सा हो गया कर्णप्रयाग। सो कर्णप्रयाग में एक नदी तो अलकनंदा आ रही है जो कॉमन है, और <clears throat> एक नदी और आएगी इस तरह से ऐसे जो ये बताएगी। तो इसी को आपको क्या करना है, इस नदी के हिस्से को आपको कमेंट में टाइप करके बताना है कि कौन सी नदी जो है अलकनंदा से मिलने के बाद कर्णप्रयाग बनाती है। तो फिलहाल हमें जो यहाँ पे अलकनंदा और भागीरथी का करेक्ट आंसर मिलेगा वो क्या हो जाएगा हमारा आंसर, हमारा आंसर ए हो जाएगा। तो जो बच्चे ए के साथ जा रहे हैं या ए कह रहे हैं उन सभी का हिस्सा क्या है, बिल्कुल करेक्ट है, या पहला क्या है, बिल्कुल सही है मित्रों, पहला क्या है, बिल्कुल सही है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वाला हिस्सा या ये चीज़ें बहुत ज़्यादा डिटेल में, बहुत ज़्यादा क्लैरिफाई होकर समझ में आई होंगी। सो इसका करे क्या है, ए वाला बिल्कुल करेक्ट है। अब हम बात करते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, during a heavy exercise accumulation of the causes cramps in our legs. भारी व्यायाम के दौरान के संचय में हमारे पैरों में ऐंठन हो जाती है। देखिए अगर भारी व्यायाम क्या होता है, कई बार हम लोग जब भारी व्यायाम के दौरान मतलब एक हैवी एक्सरसाइज करते हैं तो उस एक्सरसाइज के दौरान कभी-कभी संचयों से ही हमारे पैरों में होता है। सो हमारे पैरों में जो कंटेंट होता है उसे हम बोलते हैं लैक्टिक एसिड। क्या कहते हैं बच्चों उसे, उसे या उस क्रम को हम कहते हैं लैक्टिक एसिड कहते हैं। क्या बोलते हैं उसको हम लोग, लैक्टिक एसिड बोलते हैं। सो वो हिस्सा जो हमारा कहलाता है लैक्टिक एसिड का हिस्सा। सो इसमें क्या करेक्ट आंसर है, इसमें जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाता है लैक्टिक एसिड। क्या हो जाता है, लैक्टिक एसिड। जो भी विद्यार्थी लैक्टिक एसिड कर रहे हैं या लैक्टिक एसिड बता रहे हैं कि भारी व्यायाम के दौरान संचय में, संचय के कारण हमारे पैरों में जो ऐंठन मिलती है उसका कारण, कारण जो है वो क्या है, लैक्टिक अम्ल का इकट्ठा होना होता है। सो लैक्टिक अम्ल के इकट्ठा होने से इस तरह की, इस तरह की क्रियाविधि या इस तरह की चीज़ें जो हैं हमें दर्शाती हैं, या इस तरह की चीज़ें हमें दिक्कत दिख में आती हैं। ठीक है, ओके नेक्स्ट देखते हैं बच्चे, हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है uh, which type of the unemployment it's agriculture in sorry the which type of unemployment in is agriculture related to in India. Bharat में कृषि किस प्रकार की बेरोजगारी से संबंधित है? भारत में कृषि किस प्रकार की बेरोजगारी से संबंधित है? Which type of the unemployment is agriculture related to in India?
सो किस टाइप की बेरोजगारी होती है कृषि से संबंधित? तो कृषि से संबंधित जो बेरोजगारी हमारे देश में पाई जाती है उसे हिंदी में कहते हैं प्रच्छन्न बेरोजगारी, या शुद्ध हिंदी में कहते हैं छिपी हुई बेरोजगारी। क्या कहते हैं उसको हम लोग? छिपी हुई बेरोजगारी। तो जो छिपी हुई बेरोजगारी है वही क्रम है। इसका जो करेक्ट आंसर है ये हो जाएगा हिडन या डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। क्या हो जाएगा? हिडन या डिसगाइज्ड। सो इसका करेक्ट आंसर क्या है? हिडन या डिसगाइज्ड। देखिए एक होता क्या है समझिए, ऐसे अगर अगर हम अपने भारत में कृषि को छोड़ के नॉर्मली बात करें कि भारत में किस टाइप का अनएम्प्लॉयमेंट सबसे ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा अगर देखने को मिलता है, सो देखिए पहले तो मैं कहता हूँ एक होता है स्ट्रक्चरल। स्ट्रक्चरल को कहा, कहा जाता है संरचनात्मक बेरोजगारी। संरचनात्मक बेरोजगारी वो बेरोजगारी होती है जब आ, मशीनीकरण हो जाए। मशीनीकरण, जैसे मान लीजिए कि हम किसी कार्य को कर रहे हैं तो किसी कार्य को करने के लिए व्यक्तियों की संख्या को कम कर दिया जाए, क्या हो, व्यक्तियों की संख्या को हटाकर मशीनों का क्रम किया जाए, उसे मशीनीकरण कहते हैं। अच्छा, नंबर दो की बात करते हैं, नंबर दो की बात करते हैं तो डिसगाइज्ड, डिसगाइज्ड। अब डिसगाइज्ड का मतलब होता है छिपी हुई। जैसे किसी काम को करने के लिए मान लो हम कहें कि तीन आदमियों की आवश्यकता है, तीन आदमी मान लो किसी काम को कर सकते हैं, लेकिन उस कार्य को करने के लिए हम पांच आदमियों को जोड़ लें। मान लीजिए उस कार्य को करने के लिए हम पांच आदमियों को जोड़ लें, तो यहाँ जो दो आदमियों का क्रम इसमें एक्स्ट्रा बचेगा वो क्या होंगे, उस कार्य के पीछे छिप जाते हैं। ऐसे वो छिपी हुई बेरोजगारी के शिकार होते हैं। मतलब कम काम करना, भाई किसी कार्य को करने के लिए दो लोग सक्षम हैं, तीन लोग सक्षम हैं, लेकिन कार्य में तब भी चार से पांच लोगों को लगा रहे हैं। मतलब काम को बढ़ाने का काम कम है, लेकिन फिर भी ऐसा लगता है कि काम को लोग जानबूझ के कर रहे हैं, वहाँ काम चोरी जैसी चीज भावनाएं दिख रही हैं, काम नहीं हो रहा, केवल संख्या बढ़ रही है। तो कम व्यक्तियों को रख के ज़्यादा काम लिया जाए उनसे, लेकिन ये भी लिमिट लिमिट ध्यान देना है लेबर एक्ट के अधिनियम के तहत, कि वो भी ध्यान देना। तो डिस्गाइज्ड वाला एम्प्लॉयमेंट जो है हमारे कृषि के क्षेत्रों में दिखता है, कृषि के क्षेत्रों में दिखता है, ठीक है। और ऐसे में कई बार होता क्या है कि काम ज़्यादा होने के चक्कर से या कम होने के चक्कर से कि लोग ज़्यादा हैं और फिर इस काम को धीरे धीरे तरीके से कर रहे हैं और सिर्फ मजदूरी बनती है और कार्य का क्षेत्र या कार्य का विकास वहाँ पे नहीं दिख पाता या वो चीज़ें डेवलप नहीं हो पाती हैं। अभी अगला क्वेश्चन है, क्या कहता है, the National Commission of the Population was constituted on 11 May 2000 under the chairmanship of. जनसंख्या पर राष्ट्रीय आयोग द्वारा 11 मई सन 2000 की अध्यक्षता अध्यक्षता किया गया था। अच्छा, जनसंख्या के राष्ट्रीय आयोग का गठन 11 मई सन 2000 को किसकी अध्यक्षता में किया गया था? यहाँ कह रहा है कि किसकी अध्यक्षता में किया गया था। ऑप्शन है चार, प्रेसिडेंट, Prime minister, population population commissioner या होम मिनिस्टर, क्या इसका करेक्ट आंसर है? सो मित्रों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा प्राइम मिनिस्टर। देखिए अगर हम बात करते हैं जनसंख्या पर राष्ट्रीय आयोग बना था, राष्ट्रीय आयोग, तो राष्ट्रीय आयोग के जो आयुक्त हैं, आयुक्त वो होंगे देश के प्रधानमंत्री। कौन प्रधानमंत्री? क्योंकि उस समय जो प्रधानमंत्री थे वो स्वर्गीय श्री अटल बिहारी जी थे। वो कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी थे, अटल बिहारी वाजपेयी थे। अब अटल बिहारी वाजपेयी साहब जो प्रधानमंत्री का पद जो है थामे हुए थे या देखते थे, उन्होंने क्या देखा कि सन 2000 में 11 मई को 11 मई को 11 मई को एक अध्यक्षता हुई और उस अध्यक्षता में अध्यक्षता में नए पीएम बने, सॉरी पीएम करें, नया आयोग बना। उस और आयोग को किसने अध्यक्ष किया? प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने किया था। सो ये वैसे अगर कभी जनसंख्या दिवस आ जाए बच्चों याद रखिएगा, सो जनसंख्या दिवस आप मनाएंगे 11 जुलाई को, कभी आ जाए तो 11 जुलाई को दिवस मनाया जाता है, याद रखिए 11 जुलाई को, वो एक अलग चीज़ है बच्चे, ठीक है। फिलहाल इसका करेक्ट आंसर क्या था? 11 मई में जो आयोग बना था उसकी अध्यक्षता की थी प्रधानमंत्री, भारत देश के प्रधानमंत्री थे उस समय, और प्रधानमंत्री का ही जो आंसर है वो बिल्कुल करेक्ट है या बिल्कुल सही आंसर है। उम्मीद है मित्रों आप इसको समझ पाए हैं या इसको आप अच्छे से कर भी पाए होंगे, क्लियर है। अब हम बात करते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर 40 है, क्वेश्चन नंबर 40 है जो कि आपके समक्ष है। Which of the first state in India where the Panchayati Raj system implemented in the entire state? Bharat का पहला राज्य कौन सा था जहां पूरे राज्य में पंचायती राज लागू कर दिया गया? पंचायती, चा पे की मात्रा होनी चाहिए, पंचायती राज व्यवस्था लागू कर दिया गया था। सो पहले मित्रों बात करेंगे हम आ, राजस्थान में, राजस्थान में 2 अक्टूबर अठारह सौ उनसठ के समय आ, पहली बार पंचायती राज व्यवस्था राज व्यवस्था लागू कर दी गई थी, लागू कर दी गई थी, लागू कर दी गई थी। तो करेक्ट आंसर क्या है इसका? पंचायती राज व्यवस्था जो लागू कर दी गई वो कहाँ पे? राजस्थान में थी।
राजस्थान में लागू कर दी। करेक्ट आंसर क्या है? Rajasthan is the correct answer. C option जो है मित्रों सही है। देखिए अगर हम पंचायती व्यवस्था पर थोड़ी सी बात करते हैं, आपको थोड़ी बात बताते भी हैं मित्रों। पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को अगर बात करें तो चूंकि उसके पहले ही सात साल पहले अठारह उन्नीस सौ बावन में ही हमारे देश में एक कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम बना था, जिसके अंतर्गत भारत देश में क्षेत्रीय विकास और नगरीय विकास के लिए एक व्यवस्था की बात की गई कि किस तरीके से हम नगरों का तो विकास कर पाते हैं, लेकिन ग्रामीण परिवेश में विकास करने के लिए हमें पंचायत की व्यवस्था की आवश्यकता पड़ती है, तो पंचायती राज व्यवस्था बनाई गई। सबसे पहले पंचायत राज व्यवस्था जो है राजस्थान के नागौर डिस्ट्रिक्ट से प्रारंभ हुई और धीरे धीरे करते हुए संपूर्ण राजस्थान के क्षेत्र में वो फैल गई। उसके बाद मध्य आंध्र प्रदेश में अमरावती क्षेत्र में ये डेवलप हुई और फिर उसके बाद अगर मैं कहूँ तो ये चौबीस अप्रैल सन उन्नीस सौ बानवे में इसका एक तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, जिसके दौरान यह पूरे भारत देश में पंचायत राज व्यवस्था को रखा गया और हमारे भारतीय संविधान के ग्यारहवीं अनुसूची में भी इसको जगह दी गई और पंचायत से जुड़े हुए विषयों पर कुल लगभग सत्ताईस सब्जेक्ट मैटर पर कानून या प्रावधान बनाने का अधिकार क्षेत्र भी दिया गया था। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो गया? राजस्थान। जो भी बच्चे राजस्थान के साथ जा रहे हैं या जिन्होंने राजस्थान किया है वो सभी जो हैं पूरी तरीके से क्या है, सही हैं, उनका कहीं कोई गलत नहीं है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, पौधे मुख्य रूप से अपने के माध्यम से वायुमंडल में से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। Plant take carbon dioxide from atmosphere mainly through their. क्या होगा करेक्ट आंसर? ऑप्शन है root, stem, flower and leaves. What is the correct answer? So आइए देखें क्या है। बच्चे बचपन की बात करते हैं तो हम लोगों ने एक प्रोसेस देखी थी, फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस आप सबको याद होगी। फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में हम क्या देखते हैं कि जैसे मान लीजिए ये एक पौधा है या वृक्ष है और इसके हम पर्टिकुलर सेक्शन की बात करते हैं, ऐसे लीव्स की बात करते हैं, ऐसे इस तरह से अगर हम लीव्स की बात करते हैं, लीव्स या पत्तियों की अगर हम बात करते हैं, सो पत्तियों में हमें क्या दिखता है, इसके पत्तियों में होता है स्टोमेटा, और इन स्टोमेटा से ही ये क्या करते हैं, जो सन है, सन की लाइट इनको मिलती है, सनलाइट इनको मिलती है ऐसे। सो फिलहाल करते क्या है पौधे कि कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर के कंटेंट मिलके सनलाइट की उपस्थिति में क्लोरोफिल के माध्यम से C six H twelve O six plus six O two energy के रूप में ये क्या करते हैं, लगभग रिलीज करते हैं। सो ये इस तरह का कुछ होता है और यही हमें प्रोसेस में दिखता है फोटोसिंथेसिस रिएक्शन। क्या दिखता है? फोटोसिंथेसिस का जो रिएक्शन है वो कुछ इस इस टाइप से हमें हमें पता चल पाता है। सो अगर हम कहें पौधे जो हैं कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, सो कहाँ से लेते हैं? पत्तियों के माध्यम से लेते हैं और स्टोमेटास के, स्टोमेटा होता है उसमें, वहाँ से वो लेते हैं उसको, ठीक है। सो करेक्ट आंसर क्या है? Leaves. So leaves is the correct answer. जो बच्चे हमारे लीव्स के साथ जा रहे हैं, जिन्होंने लीव्स में ऑप्शन किया है, लीव्स को टिक किया है, उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल करेक्ट है। I hope you understand the correct answer. Next question की हम बात करते हैं, which of the following river is called the sorrow of Bengal? किस नदी को बंगाल का सौरो कहते हैं या सौरो ऑफ बंगाल के नाम से जाना जाता है? आपके सामने चार ऑप्शन है, कोसी है, सोन है, दामोदर है या गंडक है। तो क्या है इसका करेक्ट आंसर? मित्रों अगर हम बात करते हैं इस तरह से, आ, आप देखते हैं कि ये ये भारत का परिक्षेत्र भूमि है, ऐसे करके ऐसे ये भारतीय परिक्षेत्र भूमि का हिस्सा है इस तरह से। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि ये जो रीजन है वो छत्तीसगढ़ के पास का रीजन है और यहीं से वो नदी निकलती है और पश्चिम बंगाल में बहते हुए गंगा से जाके मिलती है और ये बाद में हुगली में जाती है। सो यहाँ ये जो नदी आके मिल रही है इस तरह से, इसे ही हम कहते हैं गोदा गोदा सॉरी माफ़ कीजिएगा, दामोदर। आ, क्या बोलेंगे इसको हम लोग? बोलेंगे दामोदर बोलेंगे, दामोदर, दामोदर। और दामोदर को पश्चिम बंगाल का, पश्चिम बंगाल का शोक कहते हैं और ये जहाँ से निकल रही है वो रीजन कहलाता है छोटा नागपुर प्लेट्यू। ये ये एमपी और छत्तीसगढ़ की सीमा के पास टच करता है। सो ये है ऐसे दामोदर। क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर? दामोदर जो है इसका करेक्ट आंसर है। I hope आप इसको अच्छे से समझें। और यह करेक्ट आंसर क्या देख रहे हैं आप है, सो दामोदर इसका क्या है, करेक्ट आंसर है। कोसी को बिहार का शोक कहते हैं बच्चों। अगर हम बात करें कोसी को, कोसी को बिहार का शोक कहते हैं, बिहार का शोक कहते हैं।
ये बिहार का शोक। सोन जो है ये अमरकंटक से निकलती हुई, अमरकंटक से निकलती हुई गंगा से मिलती है। गंगा में कहाँ मिलती है? पटना डिस्ट्रिक्ट में गंगा से मिलती है। दामोदर को पश्चिम बंगाल का शोक कहते हैं, पश्चिम बंगाल का शोक कहते हैं। गंडक, गंडक की बात करें तो ये यूपी और बिहार के बीच में सीमा बनाती है। यूपी बिहार के बीच में क्या करती है ये? ये सीमा बनाती है, सीमा बनाती है यूपी बिहार के बीच में गंडक। सो ये ये चीज़ें जो हैं ये प्रमुख हैं। अब मुझे उम्मीद है कि आपको यहाँ तक की बातें, यहाँ तक का स्टेप जो है अच्छे से पूरा क्लियर होगा, अच्छे से बातें समझ में आ रही हैं। अब मित्रों हम बात करते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर 43 है, the number of the bones of adult human body. मानव, वयस्क मानव शरीर में कितनी हड्डियों की कितनी संख्या होती है? वयस्क मानव शरीर में हड्डियों की कितनी संख्या होती है? ऑप्शन है 201, 203, 206 या 211। सो मित्रों इसका जो करेक्ट आंसर है वो 206 हड्डियां। कितनी है? 206 हड्डियां। अगर हम बात करें इसको किस तरह से डिफाइन करते हैं, 206 बोन्स होती हैं। इसके भी दो होते हैं, एक होता है एक्सियल बोन और एक होता है अपेंडिकुलर बोन। तो अपेंडिकुलर बोन की संख्या 126 होती है, एक्सियल में 80 होती है। सो ये है। अच्छा एक बात मैं और बताऊंगा, बॉडी में सबसे लॉन्गेस्ट बोन अगर मैं कहूँ सो फीमर होती है, ठीक है। अच्छा बॉडी में सबसे स्मॉलेस्ट बोन अगर मैं कहूँ तो होता है ईयर बोन, और ईयर में होती है स्टेपीज। क्या बोलते हैं? स्टेपीज सबसे छोटी हड्डी, मिलियस इनका स्टेपीज, स्टेपीज सबसे छोटी होती है। तो ये बातें कुछ थोड़ा सा क्रम रखें। अच्छा अगर शिशुओं में बात की जाए, यही शिशुओं में, तो शिशुओं में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी हो जाती है बच्चों? 300 हो जाती है, क्योंकि उनकी हड्डियाँ आपस में जुड़ी नहीं होती, सब कार्टिलेज फॉर्म में होती हैं, इसलिए हो जाता है ये। ये सो क्या देख रहे हैं आप ये ऐसे। अच्छा मानव के शरीर में जो हड्डियां लचीली होती हैं, जो हड्डियां फ्लेक्सिबल होती हैं, उन्हें हम कहते हैं कार्टिलेज, उन्हें उपोस्थियां कहते हैं या कार्टिलेज कहते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है, अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन है कि international day for the eradication of the poverty was observe on this. अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस कब मनाते हैं? आपके सामने चार ऑप्शन दिख रहे हैं, 11 अक्टूबर, 13 अक्टूबर, 17 अक्टूबर और 18 अक्टूबर। तो मित्र इसका क्या करेक्ट आंसर है? 17 अक्टूबर जो है ये सही आंसर है।
अगर हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय गरीबी गरीबी उन्मूलन दिवस, अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस की अगर हम बात करते हैं सो ये जो करेक्ट आंसर है वो क्या होता है? सत्रह अक्टूबर। सत्रह अक्टूबर जो है वो क्या है? बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सत्रह अक्टूबर क्या है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मित्रों आप आइए आंसर देखें, सेवनटीन अक्टूबर। जो भी हमारे प्यारे बंधु, जो भी हमारे मित्र सत्रह अक्टूबर बता रहे हैं उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल करेक्ट है। उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल सही है। Seventeen October the correct answer. Okay, अब हम बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? The largest reserve fresh water lake in the world. विश्व में ताजे पानी का सबसे बड़ा भंडार क्या है? ताजे पानी का जो सबसे बड़ा भंडार है वो लेक सुपीरियर, आपने सुना होगा बच्चे, लेक सुपीरियर है, ठीक है। लेक सुपीरियर सबसे बड़ा ताजे पानी का भंडार कहा जाता है। ये सब सिंपल से क्वेश्चन है, स्टैटिक पार्ट से हैं। I hope आप इसको अच्छे से समझ गए होंगे, अच्छे से इसको आप बस दिमाग में केवल रट लीजिए और कुछ नहीं करना है आपको क्लास, ठीक है बच्चों। अगला क्या है मित्रों, who was the awarded the best international cricket award at the BCCI award award ceremony for the Indian domestic and international cricket held in Hyderabad. Hyderabad में आयोजित भारतीय घरेलू एवं अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के लिए बीसीआई बीसीसीआई पुरस्कार समारोह में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट का पुरस्कार किसे दिया गया है? आपके सामने चार ऑप्शन दिख रहे हैं। Shubman Gill first, Virat Kohli second, Rohit Sharma third, Suraj Kumar Yadav क्या है? सो मित्रों इसमें जो करेक्ट आंसर है शुभमन गिल। याद रखिएगा शुभमन गिल को, शुभमन गिल को सबसे बेस्ट घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के लिए एक अच्छा अवार्ड जो है दिया गया है। सो करेक्ट आंसर क्या है? शुभमन गिल जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? Who released by the book of the brave heart in Assam, Lachit <clears throat> Lachit Barphukan. Assam के ब्रेव हार्ट लाचित बरफुकन पुस्तक का विमोचन किसने किया? असम के ब्रेव हार्ट लाचित बुर, ठीक है, बरफुकन का जो अभी विमोचन किया है वो श्री अमित शाह जी ने किया है। किसने किया है? श्री अमित शाह जी ने किया है। सो मित्रों अमित शाह जी, अमित शाह जी इस समय माननीय माननीय श्री अमित शाह जी ये केंद्रीय गृह मंत्री हैं बच्चों, केंद्रीय गृह मंत्री, केंद्रीय गृह मंत्रालय का कार्यभार जो है इस समय इन्होंने संभाला है और केंद्रीय गृह मंत्री हैं ये, ठीक है। मित्रों अगला प्रश्न है, अगला क्वेश्चन क्या कहता है? Andhra Pradesh chief minister Y S in which city of the Jagmohan Reddy unveil two zero six feet tall statue of the doctor B R Ambedkar.
आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने किस शहर में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 206 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? इसके लिए आपके पास चार ऑप्शन है मित्रों। पहला ऑप्शन कहता है कुर्नूल में, कुरनूल में, कुरनूल जिला में। नंबर दो कहता है विजयवाड़ा डिस्ट्रिक्ट। नंबर तीन कहता है नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट। नंबर चार कहता है विशाखापट्टनम। सो मित्रों, अभी जो 206 फीट की प्रतिमा का अनावरण श्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी ने किया है, वो किया है कहाँ? विजयवाड़ा, विजयवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ किया है? विजयवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में। और ये विजयवाड़ा डिस्ट्रिक्ट कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है आंध्र प्रदेश में। और आंध्र प्रदेश के सीएम ने ही अभी इस प्रतिमा का अनावरण किया है। बी आर अंबेडकर जी की प्रतिमा का अनावरण किया है, जो उनकी मूर्ति कितनी है? 206 फीट की है, 206 फीट की है। विजयवाड़ा, विजयवाड़ा में कौन सी नदी बहती है बच्चे? कृष्णा नदी भी यहाँ पे बहती है, ये भी आप याद रखें, कभी पूछा जाता है। सो फिलहाल इसका करेक्ट आंसर क्या है? विजयवाड़ा। जो भी हमारे विद्यार्थी, जो भी हमारे मित्र विजयवाड़ा के साथ जा रहे हैं या जिन्होंने विजयवाड़ा कहा है, उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल करेक्ट है, उसमें कोई दो राय नहीं है मित्रों। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? Police of the which of the following state of the launching the mission investigation at the rate 75 days. अगर मैं बात करूं निम्नलिखित में से किस राज्य ने, राज्य की पुलिस ने mission investigation at the rate 75 दिन की शुरुआत की है? आपके सामने चार ऑप्शन है, महाराष्ट्र, बिहार, मध्य प्रदेश या केरला। किस राज्य की पुलिस ने mission investigation at the rate 75 दिन शुरू की है? मतलब 75 दिनों के अंदर वो क्या करेंगे, पूरा इन्वेस्टिगेशन करके चीजों को शॉर्ट आउट करने का पूरा प्रयास करेंगे, ऐसा लक्ष्य रखने की बात कही है। किस राज्य ने कही है? सो इसमें बिहार स्टेट है। कौन है? बिहार स्टेट। सो ये है क्या? Mission investigate, mission investigate at the rate 75। ठीक है, अब मित्रों आज के समय का लास्ट क्वेश्चन है आपके सामने, आप ध्यान से देखिए और इसका आंसर बताएंगे। Which edition of the annual Orange Fest 2024 was celebrated in the Nagaland? Nagaland में वार्षिक ऑरेंज फेस्टिवल 2024 का कौन सा संस्करण जो है मनाया गया है? कौन सा संस्करण मनाया गया है? आपके सामने चार ऑप्शन है, first, second, fourth and fifth. याद रखिएगा बच्चों, मैंने ये क्वेश्चन मैं पहले भी करा चुका हूँ। लास्ट ईयर 2023 के नागालैंड फेस्ट की मैंने बात की थी, मुझे याद है नागालैंड में एक फेस्ट हुआ था ऑरेंज, यही ऑरेंज वाला फेस्ट है, ऑरेंज फेस्ट, और उस समय 2023 में ये तीसरा था। क्या था? तीसरा था। तो 24 में कौन सा हो जाएगा? 24 में हो जाना चाहिए चौथा। क्या हो जाना चाहिए? चौथा। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चे? इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ वाला। तो फोर्थ वाला हो जाएगा, याद रखिएगा बस 21, 22, 23 फिर 24, तो 24 में चौथा है।
हर साल एक चल रहा है, इस आधार पे भी इसको आप याद करने का प्रयास करेंगे तो आप अच्छा कर पाएंगे। मुझे उम्मीद है मित्रों आज का जो सेशन है आप सभी को बहुत ही बेहतरीन लगा। मैंने पूरा सेशन आपको अच्छे से एंजॉय के साथ बताने का पूरा प्रयास किया है। सो मित्रों हम मिलेंगे आपसे अगले speed test number speed test number thirteen में। तब तक के लिए thank you, take care and bye bye.